हां जी तो कैसे हो अब सब लोग तो आज देखे मैं आपको बताऊंगी कि जो मैंने कटल फिश बोन मगवाई थी मिठू के लिए उसको किस तरह से यूज करना है किस तरह से आपने अपने पैरट को देना है खाने को और उसके क्या फाइदे हैं सब कुछ जो है आज मैं आपक कर सकते हैं मैं लिंक आपको दे दूंगी और आप वहां से जो है इसली बाय कर सकते हो जब भी आपने न अपने पैरट को कोई भी चीज देनी होती है जैसे की seeds हो गए, अभी जो cuttlefish bone है ये होगी, आपने हमेशा जो है अपने parrot को quality वाली चीजी ही देनी है, ऐसी नहीं है कि low quality वाली चीज दे देनी, उसको जो है हमेशा quality आला product ही खिलाना है आपने, ऐसा ना हो कि product सस्ते के चक्कर में जो है आप उसको घटिया या फिर low quality product मत द कि जीएगा खाने को क्योंकि इससे जो है, parrot को जो है, disadvantageous भी हो सकते हैं, तो देखिये मैंने तो जो है, हमेशा best quality वाले product ही यूज किये है, तो पहले seeds मगवाई थे, वो भी बहुत अच्छे थे, अभी जो है, जो मैंने cuttlefish bone मगवाई है, तो ये भी बहुत अच्छी है, तो को खिला सकते हैं, इस तरह से भी, second तरीका ये है, आप जो है, अपने parrot के जो पिंजरा है, उसमें इसको जो है, लटका सकते हैं, रख सकते हैं, देखिये, इस तरह से भी आप रख सकते हैं, अगर चाहू तो आप जो है, पिंजरे के ऊपर भी इसको जो है, बान सकते हैं, कि तो अब भी बात करेंगे कि कटल फिश बोन के बैनेफिट्स क्या है तो देखें इसका सबसे पहले जो फाइदा ये है जो फीमेल पैरट होती है जब वो ब्रीडिंग करती है यानि कि जब वो अंडे देती है उस टाइम जो है कटल फिश बोन देते हैं कैल्शियम ब्लॉक दे होते हैं जो उनके बच्चे हैं बहुत ही अच्छे से पलते हैं पैदा होते हैं उनकी जो बोन्स होती है बहुत स्ट्रॉंग होती है ऐसा नहीं होता है कि कोई पैरट जो है ठीक ना हो जैसे कि कोई विकलांग होता है इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आती है तो जो फीमेल पै कमी को दूर कर देते हैं पूरी तरह से कैल्शियम की जो प्रॉब्लम होती है उसको भर देते हैं जैसे कि पिंजरा तोड़ता है या चीजों का नुकसान करता है तो इसलिए जो है मैंने भी पैरट के लिए मगवाया है ये बोन तो ये जो है बहुत अच्छा वर्क करेगी इस और चेए इनके फैदर्स नहीं जढ़ेंगे पैरट के तो जो पैरट की हड़ियां हॉँगी वह भी बहुत ही मजबूत रहेंगी ना ही इनके फैदर्स जढ़ेंगे इसको देने से तो लिंक जो है मैंने दिस्क्रिप्छिझ बॉक्स में दे दिया है आप वहां से जो है बाई कर लीजिए, लिंक मैंने दे दिया है, वहाँ से भी आप जो है इसको बाई कर सकते हैं, so thank you for watching.